हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Yes Bank के बारे में। आप सभी को पता है कि कल के दिन यहाँ पे क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स जो है वो Yes Bank के आ गए थे। बहुत सारे लोगों के अकॉर्डिंग 24 अप्रैल को आने वाले थे, लेकिन यहाँ पे 22 अप्रैल को ही आ गए थे, जो भी अपडेट हम लोगों ने शेयर की थी उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे क्या हुआ है कि अब जो रिजल्ट्स के नंबर आए हैं वो बहुत सारे लोगों को तो इम्प्रेसिव नज़र आ रहे हैं, और वहीं यहाँ पे जो लोग हैं वो ये भी बोलते हुए नज़र आ रहे हैं कि जो नंबर्स हैं वो उतने ज़्यादा अच्छे नहीं हैं जितनी एक्सपेक्टेशंस थी, और इससे आने वाले टाइम में कोई बहुत बड़ा बेनिफिट जो है वो शेयर को नहीं मिलने वाला है। तो इन सारी चीज़ों पर बात करने वाले हैं कि क्या जो नंबर्स आए हैं वो सच में इम्प्रेसिव हैं, क्या सच में इससे शेयर जो है वो आपको 20-25 रुपए के टारगेट दिखा सकता है, या फिर यहाँ पे वही आपको 15 और 16 रुपए के जो मोमेंटम है वही देखने को मिलेगा। इन सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। डायरेक्टली रिपोर्ट पर लेकर चलता हूँ, आपको प्राइसेस वगैरह सब कुछ ऑलरेडी पता ही है। एक रिपोर्ट निकल के आई है जिसमें बताया गया है कि जो क्वार्टर फोर की अर्निंग्स है उसमें बेसिकली जो की टेक अवेज हैं वो क्या है जो कि इन्वेस्टर्स को देखने चाहिए। इस रिपोर्ट में आईसीआईसीआई बैंक, Yes Bank और मैक्रोटेक डेवलपर्स के बारे में भी बताया गया है, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पे बात करेंगे Yes Bank के बारे में। आप सभी को पता है कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे Yes Bank का जो नेट प्रॉफिट है वो 45% से ड्रॉप हुआ है, यानी कि करीबन 202 करोड़ का जो प्रॉफिट है वो आपको देखने को मिला है। अब यहाँ पे क्या चीज़ें हुई हैं कि पिछले जो साल में, यानी कि इस क्वार्टर में सेम अगर आप देखते हो, पिछले साल में जो प्रॉफिट था वो बहुत ज़्यादा था, लेकिन इस बार ही रह गया केवल 202 करोड़। अब यहाँ पे ही जो मेजर चीज़ें हैं वो कंसर्न आ रही हैं। ऐसा क्यों हुआ है वो आपको रीज़न पता है। रीज़न सबसे बड़ा यही है कि जहाँ पे अगर आप देखते हो पिछले साल में जो प्रोविजनिंग का डेटा था वो करीबन 26,000 के आसपास नज़र आता था, मतलब मैं उसके हिसाब से बता रहा हूँ, आप उसको करोड़ में कन्वर्ट कर लेना। लेकिन इस बारी क्या है कि वही जो प्रोविजनिंग है वो हो गई है 67,000 के आसपास, यानी कि अगर आप देखो करीबन 3 गुने के आसपास भी हो गई है। तो यहाँ से क्या हो रहा है कि चीज़ें जो है वो इसी वजह से प्रॉफिटेबिलिटी पर हैम्पर हुई है कि प्रोविजनिंग जो पिछली बारी भी थी, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में तो थोड़ी सी कम हुई है, लेकिन हाँ पिछले साल के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है। इसी वजह से जो नेट प्रॉफिट है वो हैम्पर हुआ है। और यहाँ पे जो लोग हैं वो इसी वजह से बोल रहे हैं कि जो चीज़ें हैं वो थोड़ी सी ख़राब हैं। लेकिन हाँ 290% से क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे प्रॉफिट जो है बढ़ते हुए नज़र आया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि पिछले एक क्वार्टर में Yes Bank ने बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया है, और उसी परफॉर्मेंस के बावजूद अगर आप यहाँ पे देखते हो तो जो प्रॉफिट पार्ट है वो आपको सीक्वेंसली यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 290% बढ़ते हुए नजर आया।
एनआईआई और एनआईएम्स के बारे में बात करें तो वो भी यहाँ पे अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है, यानी कि नेट इंटरेस्ट इनकम और नेट इंटरेस्ट मार्जिन आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ही बढ़ते हुए नजर आया। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि परफॉर्मेंस ख़राब हुई है, परफॉर्मेंस तो आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी अच्छी देखने को मिली है और वहीं अगर आप देखोगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी जो परफॉर्मेंस है वो अच्छी देखने को मिली है, क्योंकि मेजर इनकम अगर आप देखते हो किसी भी बैंक की तो नेट इंटरेस्ट इनकम से ही हम डिफाइन करते हैं। फिर अगर हम यहाँ पे इनके कासा रेशियो पर नज़र डालें तो कासा रेशियो अगर आप देखोगे तो 30.8% से बड़ा है, जो कि 90 बिप्स अगर आप बोलते हो बेसिस पॉइंट्स, तो उससे यहाँ पे बढ़ते हुए नजर आया क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। वहीं अगर आप कासा डिपॉजिट्स देखते हो तो 26% से भी ज़्यादा की परसेंटेज से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ते हुए नजर आया। वहीं अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बताया गया है कि 30.4% ईयर ऑन ईयर बेसिस की ग्रोथ एवरेज कासा यानी कि एवरेज करंट अकाउंट डिपॉजिट में देखने को मिला है। कासा अकाउंट जो ओपन हुए हैं वो करीबन 13.4 लाख हुए हैं, जो कि पिछले साल करीबन 11.4 लाख थे। यानी कि अगर आप देखते हो तो current account and saving accounts भी Yes Bank के बहुत ज़्यादा हद तक बढ़ते हुए नज़र आए हैं। वहीं अगर हम बात करें एडवांसेस के बारे में तो एडवांसेस में अगर आप यहाँ पे देखते हो तो Yes Bank के जो एडवांसेस हैं वो 13% से ज़्यादा की रेट से बढ़ते हुए नज़र आए हैं और यहाँ पे उन सारी चीज़ों को हटाया गया है जो ए आर सी ट्रांजैक्शंस या रिवर्स रेपो रेट वाले ट्रांजैक्शन थे, उन सबको हटाकर ये जो एडवांसेस हैं वो ग्रो करे हैं करीबन 13.2% से। वहीं रिटेल एडवांसेस अगर आप देखोगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 38.6% से बढ़ते हुए नजर आए हैं। और अगर हम यहाँ पे बात करें एस एम ई यानी कि स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, वो यहाँ पे करीबन 22.3% से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ा है। वहीं अगर हम बा, बात करें यहाँ पे तो कॉर्पोरेट सेगमेंट भी ऐसा नहीं है कि रिटेल पर फोकस है तो कॉर्पोरेट बिल्कुल ही घुस गया, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे कॉर्पोरेट सेगमेंट भी आपको 35-36% से इंक्रीज होते हुए नजर आया। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो न्यू सैंक्शन भी करीबन 1 लाख करोड़ के रिपोर्ट करे गए हैं इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में। यानी कि अगर आप देखो तो एक चीज़ हटा दी जाए, वो भी केवल अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो उस चीज़ को हटा दिया जाए तो बाकी सारी चीज़ें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी नज़र आ रही हैं। वहीं एसेट क्वालिटी के बारे में बात करें तो एसेट क्वालिटी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो ग्रॉस एनपीए रेशियो है वो करीबन 2.2 है, जो कि पिछले क्वार्टर लास्ट ईयर में अगर हम देखते हैं 13.9% है। कोई मतलब नहीं है इसका कंपैरिजन का, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखते हो तो क्या है कि उस टाइम पे एआरसी का ट्रांजैक्शन नहीं हुआ था और इस बार एआरसी हो चुकी है, तो कंपैरिजन कोई बनता नहीं है। कंपैरिजन केवल बनेगा लास्ट क्वार्टर से। तो लास्ट क्वार्टर से अगर आप देखते हो तो ग्रॉस में तो बढ़ा है, नेट में कम हुआ है, ठीक है। तो एसेट क्वालिटी भी अगर आप यहाँ पे देखते हो तो क्या हो रहा है कि इम्प्रूव ही नज़र आ रही है।
अब इतनी सारी चीज़ें आपने देख ली, अब यहाँ से आपको मेन चीज़ की दिक्कत ये आ रही होगी कि इन सारी चीज़ों के बावजूद भी क्या ये जो शेयर है, जो रिजल्ट्स आए हैं वो अच्छे हैं या फिर बुरे हैं। तो देखो, जिस अकॉर्डिंग यहाँ पे जो रिजल्ट्स हैं, नंबर्स हैं, वो बहुत ही ज़्यादा मिक्सअप हैं। मिक्सअप का मतलब है कि अगर आप प्रोविजनिंग्स देखोगे तो एक क्वार्टर में कम हो जाती है, फिर दूसरे क्वार्टर में बढ़ जाती है। फिर अगर आप उसको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखोगे तो कोई कंपैरिजन ही नहीं बनता क्योंकि इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी होती है। फिर वहाँ से प्रॉफिटेबिलिटी देखोगे तो वो कम हो जाती है प्रोविजनिंग की वजह से। वही मैंने कल आपको आईसीआईसीआई बैंक के रिजल्ट्स दिखाए थे, उसमें अगर आप देखते हो तो एक कंसिस्टेंसी बनी हुई है हर चीज़ में, चाहे आप उनके प्रोविजनिंग्स देखो या फिर उनके नेट प्रॉफिट देखो या फिर आप उनके एनपीएस देखो, तो इन सारी चीज़ों में वहाँ पे आपको एक कंसिस्टेंसी दिखाई देती है कि हाँ, कोई बहुत बड़े परसेंटेज से नहीं लेकिन एक डिसेंट परसेंटेज के साथ हर चीज़ ग्रो कर रही है, चाहे हम उसको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें या फिर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें। तो वो चीज़ जब तक Yes Bank के अंदर नहीं आएगी, वो कंसिस्टेंसी अगर नहीं आएगी तो डेफिनेटली शेयर में जो है वो फ्लक्चुएशन ही बनी रहेगी और मिक्सअप कमेंट ही आएंगे। लेकिन हाँ, अगर यहाँ से आने वाले क्वार्टर्स में इन सारी चीज़ों को भी कंट्रोल कर लिया जाए और यहाँ पे इन सारी चीज़ों पर थोड़ा सा काम कर लिया जाए तो मेरे ख्याल से फिर नंबर्स और ज़्यादा इम्प्रूव हो सकते हैं। तो बाकी मुझे तो लगता है कि जब कल मार्केट ओपन होगा तो एक अच्छी खासी तेज़ी बन सकती है Yes Bank के अंदर, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नंबर्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको देखकर चलनी पड़ेगी। हो सकता है शेयर यहाँ पे अच्छी खासी मोमेंटम दिखाए आने वाले टाइम में, और जो लोग यहाँ पे क्वार्टर फोर का वेट कर रहे थे वो भी ओवर हो गया है और नंबर्स अच्छे हैं, ख़राब तो कहीं से भी मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं। बाकी आप अपनी राय ज़रूर बताइए, अपने ओपिनियन जरूर शेयर करिए। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।